नमस्कार, मैं प्रज्ञा धरधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक की प्रमुख खबरों को। पीएम Narendra modi ने सोमवार को गूगल और अल्फाबेट के सीईओ सुंदर पिचाई से वर्चुअल मीटिंग की है। दोनों लीडर्स ने इंडिया में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम के विस्तार के लिए गूगल की योजनाओं पर विस्तार की चर्चा की है। पीएम मोदी और सुंदर पिचाई ने भविष्य के विभिन्न योजनाओं को लेकर भी बातचीत की है। प्रधानमंत्री मोदी ने भारतीय मूल के सुंदर पिचाई से बातचीत करते हुए गूगल की भविष्य की योजनाओं पर चर्चा की। कांग्रेस सदस्य और पूर्व पंचायती राज मंत्री मणिशंकर अय्यर ने भाजपा को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि लोग भाजपा को नहीं बल्कि मोदी को वोट दे रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने इंडिया गठबंधन पर बड़ा आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि उनके बयान को मोदी विरोधी बनाए रखने की रणनीति अट्ठाईस विपक्षी दलों वाले इंडिया गठबंधन द्वारा एक सोची समझी चाल है। आगे वह कहते हैं कि सत्तारूढ़ भाजपा के पास बहुत कुछ है, जनता का समर्थन कम है, लेकिन मतदाताओं के बीच मोदी की प्रशंसा के कारण पार्टी प्रभावशाली मतदाताओं को जुटाने में कामयाब रही है। पीएम मोदी की आदि कैलाश वाली फोटो का Amitabh bachhan ने पोस्ट कर अपने मन की बात कही। वहीं इसके बाद पीएम मोदी ने भी इसे लेकर रिप्लाई किया है। इस पर पीएम मोदी ने कहा है कि पार्वती कुंड और जागेश्वर मंदिरों की मेरी यात्रा वास्तव में मंत्रमुग्ध कर देने वाली थी। इसके साथ पीएम मोदी ने Amitabh bachhan से गुजरात आने का आग्रह भी किया है और कच्छ उत्सव आने का न्योता भी दे डाला। हाल ही में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने बड़ा फैसला लिया है। क्रिकेट को दोबारा ओलंपिक में शामिल किया गया है। ओलंपिक का अगला सीजन साल 2028 में लॉस एंजलिस में खेला जाएगा। इस दौरान क्रिकेट की टीम भी गोल्ड मेडल के लिए जमकर जद्दोजहद करेगी। क्रिकेट प्रेमी आईओसी के इस बड़े फैसले से काफी खुश है। आपको जानकर हैरानी होगी कि क्रिकेट को ओलंपिक 2028 में शामिल किए जाने के पीछे विराट कोहली का बड़ा हाथ है। यह हम नहीं कह रहे हैं, यह बात आईओसी के बयान से झलकती है। भारतीय वायुसेना अपने इक्यानवे स्थापना दिवस मनाने जा रही है। इस मौके पर देश भर में शक्ति प्रदर्शन जारी है। इस मौके पर गुवाहाटी में air officer commanding in chief air marshal SP Dharkar ने इजरायल हमास के युद्ध पर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि हम इजरायल और हमास युद्ध से काफी कुछ सीखने की कोशिश में लगे हैं। भारत की हवाई सुरक्षा सबसे ज्यादा मजबूत और ताकतवर हो चुकी है। धरकर ने कहा कि हम किसी भी खतरे से निपटने को लेकर हमेशा तैयार रहते हैं। भारतीय वायुसेना लगातार इजरायल हमास युद्ध पर नजर बनाए हुए है। इजरायल और फिलिस्तीन का विवाद अब बिहार तक आ पहुंचा है। इजरायल और फिलिस्तीन के मुद्दे पर बोलते हुए गुलाम गौस ने बगैर नाम लिए पीएम Narendra modi पर आपत्तिजनक टिप्पणी की और कहा कि फिलिस्तीन को आतंकवादी बताने वाला खुद आतंकवादी है, जिसने गुजरात में हजारों लोगों का खून कराया। देश का दुर्भाग्य है कि ये शख्स देश का प्रधानमंत्री बन गया है। इनके दामन पर हजारों इंसानों के खून के धब्बे लगे हुए। ये सब देश में राज करने लायक नहीं है। इनका वक्त अब बुरा हो गया है। हमारे देश के कुछ नेता आज चाटुकारिता में लगे हुए। अमेरिका एक मौका परस्त देश है। पाकिस्तान के विकेटकीपर बैटर मोहम्मद रिजवान की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। रिजवान के खिलाफ वनडे वर्ल्ड कप 2023 में नीदरलैंड्स के खिलाफ मैच के दौरान मैदान पर नमाज पढ़ने के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल में शिकायत दर्ज कराई गई है। विनीत जिंदल नाम के शिकायतकर्ता, जो भारत के सुप्रीम कोर्ट में वकील हैं, ने आईसीसी को चिट्ठी लिखकर कहा है कि रिजवान ने हैदराबाद में नीदरलैंड के खिलाफ विश्व कप मैच के दौरान मैदान पर नमाज पढ़ी थी, जो मैच की भावना पर सवाल उठाता है।
क्रिकेट को ओलंपिक में शामिल करने पर प्रधानमंत्री Narendra modi ने खुशी जाहिर की है। पीएम मोदी ने सोशल साइट एक्स पर पोस्ट करते हुए अपनी खुशी जाहिर की है। उन्होंने एक्स पर अपनी पोस्ट में लिखा है कि खुशी की बात है कि baseball, softball, cricket, flag football, lacrosse और स्क्वैश ओलंपिक में शामिल होने जा रहा है। खिलाड़ियों के लिए यह बड़ी खुशखबरी है। एक क्रिकेट प्रेमी राष्ट्र के रूप में हम विशेष रूप से क्रिकेट को शामिल किए जाने का स्वागत करते हैं, जो इस अद्भुत खेल की बढ़ती वैश्विक लोकप्रियता को दर्शाता है। भूषण स्टील पर ईडी ने बड़ी कार्रवाई की है। कंपनी के 30 से ज्यादा ठिकानों पर ईडी ने छापे मारे हैं। इनमें से कुछ जगहों पर सर्वे ऑपरेशन भी चलाया गया है। ये पूरा मामला छप्पन हजार करोड़ रुपए के बैग फ्रॉड से जुड़ा हुआ है। ईडी ने इन छापों को लेकर सोमवार को बड़ी जानकारी दी है। ईडी का कहना है कि उसने कंपनी के दिल्ली, एनसीआर, हरियाणा, कोलकाता, मुंबई और भुवनेश्वर सहित परिसरों पर तेरह अक्टूबर को छापे मारे थे। कुल तीस जगहों पर छापा मारने की कार्रवाई की गई है। बिहार के डिप्टी सीएम Tejashwi yadav अब आसानी से विदेश दौरे पर जा सकेंगे। राउज एवेन्यू कोर्ट ने उन्हें विदेश यात्रा पर जाने की इजाजत दे दी है। तेजस्वी ने 24 अक्टूबर से 1 नवंबर के लिए जापान जाना चाहते हैं। इसके लिए उन्होंने कोर्ट से जापान जाने और पासपोर्ट रिलीज करने के निर्देश जारी करने की मांग की थी। तेजस्वी जमीन के बदले नौकरी और आईआरसीटीसी होटल टेंडर घोटाला मामले में आरोपी है। बता दें कि बिहार में दबी जुबान से तेजस्वी की ताजापोशी की बातें भी हो रही हैं। शारदीय नवरात्रि के दूसरे दिन भी मां भगवती के दरबार में नमन हेतु श्रद्धालुओं की तांता देखने को मिला। रविवार की शाम चार घंटे पहले बंद हुआ पंजीकरण कक्ष सोमवार सुबह चार बजे से श्रद्धालुओं के लिए खोल दिया गया। इसके बाद से श्रद्धालु आरएफआईडी लेकर वैष्णो देवी यात्रा मार्ग पर आगे बढ़ते नजर आए। दूसरे नवरात्र पर करीब इकतालीस हजार एक सौ चौसठ श्रद्धालुओं ने वैष्णो देवी भवन पर नमन किया। हालांकि दिन भर भारी बारिश के चलते श्रद्धालुओं को कुछ हद तक परेशानी का सामना भी करना पड़ा, परंतु बारिश भी भवन पर नमन हेतु जाने वाले श्रद्धालुओं के कदम को रोक नहीं पाई। इजरायल हमास जंग को शुरू हुए नौ दिन हो चुके हैं। लग रहा है कि यूक्रेन रसिया की तर्ज पर यह युद्ध भी लंबा खिंच सकता है। जब यूक्रेन रसिया में जंग शुरू हुई थी तो कई देशों में खाद्यान्न संकट उत्पन्न हो गया था, विशेष तौर से अफ्रीकी देशों में। अब जब इजरायल हमास के बीच जंग छिड़ चुकी है तो कई देशों की इकोनॉमी पर इसका असर पड़ सकता है। भारत की इससे अछूता नहीं है। एक बार फिर यह डर सता रहा है कि जंग के कारण कच्चे तेल की कीमतें बढ़ सकती हैं। विशेषज्ञों की माने तो भारतीय अर्थव्यवस्था पर भी कई बड़े प्रभाव पड़ सकते हैं। भारत के विदेश मंत्रालय के तेज तरार प्रवक्ता अरिंदम बागची को सरकार द्वारा बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई है। अरिंदम बागची को जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में भारत का अगला अस्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है। विदेश मंत्रालय ने खुद इस बात की जानकारी शेयर की है। बता दें कि उन्नीस सौ पंचानवे बैच के भारतीय विदेश सेवा अधिकारी बागची विदेश मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव हैं। न्यूज एजेंसी एएनआई के अनुसार बागची ने मार्च दो हज़ार इक्कीस में विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता के रूप में पदभार संभाला था। तृणमूल कांग्रेस की लोकसभा सांसद महुआ मोइत्रा ने अपने खिलाफ झूठे और मानहानिकारक आरोप लगाने के लिए सोमवार को भारतीय जनता पार्टी के सांसद निशिकांत दुबे और वकील जय अनंत देहाद्राई को कानूनी नोटिस भेजा है। निशिकांत दुबे ने बीते रविवार को लोकसभा अध्यक्ष को लिखे एक पत्र में आरोप लगाया था कि संसद में अडानी समूह के बारे में सवाल पूछने के लिए मोइत्रा को रिश्वत के रूप में नकद और उपहार दिए गए थे। उन्होंने जय अनंत से इसकी जानकारी मिलने का दावा किया था। वैश्विक नागरिक समाज गठबंधन सिविक्स ने भारतीय अधिकारियों ने गैरकानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम के तहत समाचार वेबसाइट न्यूज क्लिक के खिलाफ कार्रवाई बंद करने और उसके संपादक और कर्मचारियों को रिहा करने का आह्वान किया है। बीते तीन अक्टूबर को न्यूज क्लिक के प्रधान संपादक प्रबीर पुरकायस्थ और इसके एचआर प्रमुख अमित चक्रवर्ती को दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने आतंकवाद और आपराधिक साजिश के आरोप में गिरफ्तार किया था। ऐसा तब हुआ जब पुलिस ने न्यूज क्लिक से जुड़े सत्तर से अधिक स्थानों पर छापा मारा था, जिसमें उसके कर्मचारियों, योगदानकर्ताओं और सलाहकारों के घर भी शामिल थे। IT नियमों को लेकर उठाए जा रहे सवालों के बीच केंद्र एक विवादास्पद कानून लागू करने पर विचार कर रहा है, जिसके तहत व्हाट्सएप को किसी मैसेज को लेकर उसे भेजने वाले पहले व्यक्ति की सोर्स आईडी साझा करनी पड़ सकती है। इंडियन एक्सप्रेस को प्राप्त जानकारी के अनुसार ऐसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कारण बढ़ती फेक न्यूज और गलत सूचनाओं का हवाला देते हुए किया जाएगा, जहां व्हाट्सएप को किसी मैसेज को लेकर इसे सबसे पहले भेजने वाले का विवरण देना होगा। मणिपुर कई संकटों से जूझ रहा है। यहाँ Dengue और अफ्रीकन स्वाइन फीवर का प्रकोप फैला हुआ है, जबकि पिछले पांच महीने से अधिक समय से जातीय हिंसा का दौर जारी है। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार Dengue के कारण पांच लोगों की मौत होने का संदेह है और तेरह अक्टूबर तक एक हजार तीन सौ अड़तीस मामले दर्ज किए गए थे, जो राज्य में हाल के दिनों में दर्ज किया गया सबसे अधिक संक्रमण है। रिपोर्ट के मुताबिक इस साल की संख्या दो हज़ार बाईस में दर्ज किए गए मामलों से लगभग तीन गुना और दो हज़ार इक्कीस में दर्ज मामलों की तुलना में पांच गुना है। सुप्रीम कोर्ट ने भारत में L G B T Q I A plus समुदाय को वैवाहिक समानता का अधिकार देने से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, शादी का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। समलैंगिक विवाह पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा, विवाह का कोई अयोग्य अधिकार नहीं है, सिवाय इसके कि इसे कानून के तहत प्राप्त मान्यता प्राप्त है। नागरिक संघ को कानूनी दर्जा प्रदान करना केवल अधिनियमित कानून के माध्यम से ही हो सकता है। समलैंगिक संबंधों में ट्रांससेक्सुअल व्यक्तियों को शादी करने का अधिकार है। कांग्रेस ने सोमवार को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की राज्य में सांप्रदायिक हिंसा में मारे गए भुवनेश्वर साहू की हत्या पर उनके भड़काऊ बयान के लिए आलोचना की और चुनाव आयोग से भाजपा नेता के खिलाफ मामला दर्ज करने की आग्रह किया। अप्रैल में बेमेतरा जिले के बिरानपुर गांव में सांप्रदायिक हिंसा में साहू की मौत हो गई थी। भाजपा ने उनके पिता ईश्वर साहू का सजट विधानसभा क्षेत्र से मैदान में उतारा था। भारत की सेनाएं अब उज्ज्वला योजना, आत्मनिर्भर भारत और नारी सशक्तिकरण जैसी योजनाओं को जनता के बीच ले जाएगी। रक्षा मंत्रालय ने जल, थल और वायु सेना को इसके लिए देश के नौ अलग अलग शहरों में सेल्फी पॉइंट्स बनाने को कहा है। इन शहरों में आठ सौ बाईस सेल्फी पॉइंट बनाए जाएंगे। सेल्फी पॉइंट पर प्रधानमंत्री Narendra modi की तस्वीर भी लगी रहेगी। तीनों सेनाओं के अलावा डी आर डी ओ और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन भी इन नौ शहरों में सेल्फी पॉइंट्स बनाएंगे। जानकारी के मुताबिक भारतीय थल सेना केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं को दर्शाने के लिए सौ सेल्फी पॉइंट्स बनाएगी। आज यानी मंगलवार सत्रह अक्टूबर को निर्धनता उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस दो हज़ार तेईस मनाया जा रहा है। निर्धनता में जीवन यापन कर रहे पूरी दुनिया के लोगों और व्यापक समाज के दुखों को लेकर सभी से समझ को बढ़ावा देने के उद्देश्यों के साथ हर साल आज के दिन वैश्विक निर्धनता उन्मूलन दिवस का मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा बाईस दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को एक संबोधित प्रस्ताव को पारित किए जाने के बाद से हर साल सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे से विश्व गरीबी उन्मूलन दिवस मनाए जाने की शुरू हुई। व्हाट्सएप ने अपने यूजर्स के लिए एक नया अपडेट जारी किया है। अगर आप भी चैटिंग ऐप व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं तो ये नया अपडेट आपके काम का हो सकता है। दरअसल कंपनी ने अकाउंट लॉगिन करने के लिए नए तरीकों को लेकर अपने ऑफिशियल एक्स हैंडल पर जानकारी दी है। व्हाट्सएप के ऑफिशियल एक्स हैंडल पर दी गई जानकारी के मुताबिक यूजर्स अब अपने व्हाट्सएप अकाउंट को पासकी की मदद से लॉगिन कर सकते हैं। दरअसल पासकी फीचर अकाउंट को लॉगिन करने का एक सुरक्षित तरीका है। अकाउंट लॉगिन करने के इस तरीके से यूजर अपने फेस, फिंगरप्रिंट और पिन की मदद ले सकता है।
बॉक्स ऑफिस पर अक्टूबर का महीना कई बड़ी फिल्मों के लिए अच्छा साबित नहीं हुआ। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 की वजह से कई बड़ी फिल्मों की कमाई बॉक्स ऑफिस पर सुस्त रही। मिशन रानीगंज की कमाई जहां 10 दिनों में लाखों में पहुंच गई, तो वहीं फुकरे तीन जो बॉक्स ऑफिस पर लगातार अच्छा बिजनेस कर रही थी, उसके लिए भी सोमवार का दिन बॉक्स ऑफिस पर अच्छा नहीं रहा। सोमवार को मिशन रानीगंज और जवान की तरह ही फुकरे तीन का कलेक्शन भी लाखों में पहुंच गया। केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने वियतनाम के हो ची मिन्ह में महात्मा गांधी की प्रतिमा के अनावरण में शामिल हुए। इस कार्यक्रम को संबोधित करते हुए जयशंकर ने महात्मा गांधी की प्रतिमा के अनावरण को महत्वपूर्ण बताया है। उन्होंने इस दौरान गांधी जी के योगदान का वर्णन भी किया। उन्होंने कहा कि हो ची मिन्ह सिटी में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण बहुत महत्वपूर्ण है। यह स्वतंत्रता, आत्मनिर्भरता और गरिमा को रेखांकित करता है और यह दोनों देशों का एक साथ लाता है। केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी के जीवन पर बनी फिल्म का ट्रेलर लॉन्च कर दिया गया है। फिल्म के ट्रेलर को सोमवार को लॉन्च किया गया। यह फिल्म मराठी भाषा में बनी है। इस फिल्म को लोगों को लंबे समय से इंतजार था। फिल्म के ट्रेलर के लॉन्च के मौके पर महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस मौजूद थे। इस दौरान फडणवीस ने नितिन गडकरी के जीवन पर बनी फिल्म की जमकर तारीफ की। उन्होंने कहा कि कैसे एक नेता बनता है और कैसे एक कार्यकर्ता पार्टी के लिए काम करता है, यह दिखाया गया है। देश की पहली रीजनल ट्रेन रैपिड एक्स का उद्घाटन 20 अक्टूबर को प्रधानमंत्री करने जा रहे हैं, जो गाजियाबाद के वसुंधरा में किया जाएगा। माना जा रहा है कि रैपिड एक्स की प्राथमिकता खंड पर किराया दो से ढाई रुपए प्रति किलोमीटर हो सकता है, जिससे अधिक से अधिक लोग इसका सफर कर सके। प्राथमिक खंड यानी साहिबाबाद से दुहाई शुरू में पंद्रह मिनट के अंतराल में रैपिड एक्स चलेगी। यात्रियों के बढ़ने के साथ अंतराल को कम किया जा सकता है। ट्रायल भी पंद्रह मिनट के अंतराल में चल रहा है। बिहार की बेटियां भी विभिन्न क्षेत्रों में हुनर का परचम लहराते हुए प्रदेश का नाम रोशन कर रही है। चुनौतियों से जूझते हुए इतिहास रचने वाली सविता महतो के बारे में आपको बताने जा रहे हैं। उन्होंने दुनिया की सबसे ऊंची सड़क उमलिंगला दर्रे लद्दाख पर फतह हासिल किया है। उन्नीस हजार तीन सौ फीट की ऊंचाई पर बनी सड़क पर फतह पाने वाली बिहार के छपरा जिले से ताल्लुक रखती है। उनका सफर काफी संघर्षपूर्ण रहा है। सविता महतो का नाता बेहद गरीब परिवार से था। बचपन में वह अपने पिता की छोटी सी मछली दुकान में उनके साथ मछली बेचा करती थी। बीते दिन से बिहार के राज्य कर्मियों को प्रमोशन देने की शुरुआत हो गई है। बता दें कि सबसे पहले प्रमोशन सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से दिया गया है, जिसके तहत विभाग की ओर से दो सूची जारी की गई है, जिसमें से पहली सूची में स्क्रीनिंग समिति की अनुशंसा के आधार पर सात राज्य कर्मियों को उच्च वर्गीय लिपिक के रूप में प्रमोशन दिया गया है, तो वहीं दूसरी सूची के आधार पर दो राज्य कर्मियों को निम्न वर्गीय लिपिक के रूप में प्रमोशन दिया गया है। नए राशन कार्ड धारकों को उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त रसोई गैस कनेक्शन दिया जाएगा। पटना जिले में इसकी शुरुआत 17 अक्टूबर को हो जाएगी। इसके लिए आमजन के बीच व्यापक प्रचार प्रसार करें। डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने सोमवार को जिला स्तरीय उज्ज्वला समिति की बैठक में यह निर्देश दिया। डीएम ने जनसंवाद स्थलों पर भी इसके लिए शिविर लगाने को कहा। इसके तहत अठारह अक्टूबर को मसौढ़ी एवं धनरुआ प्रखंडों में होने वाले जिला स्तरीय जनसंवाद कार्यक्रम में कैंप लगाने की शुरुआत की जाएगी। प्रधानमंत्री Narendra modi ने आज ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 का उद्घाटन किया, जहां पीएम मोदी ने ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट के तीसरे संस्करण में मैं आप सभी का अभिनंदन करता हूं। इससे पहले जब हम 2021 में मिले थे तब पूरी दुनिया कोरोना की अनिश्चितता से घिरी हुई थी। कोई नहीं जानता था कि कोरोना के बाद का विश्व कैसा होगा, लेकिन आज दुनिया में एक नया वर्ल्ड ऑर्डर आकार ले रहा है। वो दिन अब दूर नहीं जब भारत दुनिया के टॉप तीन इकोनॉमिक देशों में शामिल हो जाएगा। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुनू कोलू कुमार, पार्वती रॉय, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद नौशद आलम, अनवर करीम खान, बाबूलाल मरांडी, श्रीकांत कुमार, रवि यंस कुमार, धनंजय कुमार, नौशद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपका पसंदीदा सोशल मीडिया ऐप कौन सा है?